हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका एग्ज़ाम क्रैकर यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश पुलिस एग्ज़ाम के ऊपर। तो ये जो भर्ती अभी निकलने वाली है तो इसके ऊपर जो है हम आज डिस्कस करेंगे। तो इसमें हम बात करेंगे कि किस महीने में जो है ये भर्ती शुरू होगी, रेगुलर होगी या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर, इस बार जो है फॉर्म की फ़ीस बढ़ी है या नहीं, और सिलेबस के ऊपर भी हम इसमें डिस्कस करेंगे और ग्राउंड इन्फॉर्मेशन के ऊपर भी। और अगर सबसे इम्पोर्टेंट देखा जाए इस भर्ती के ऊपर तो सबसे जो ज़रूरी देखने योग्य बात है वो है कि इस भर्ती का एग्ज़ाम कौन कंडक्ट कराएगा, H P S S C Hamirpur या H P P H Q, मतलब हिमाचल प्रदेश पुलिस हेडक्वार्टर। तो और इसके ऊपर जो है डिटेल हम डिस्कस करेंगे और आयु सीमा को लेकर भी जो है हम बताएंगे कि इसमें आयु सीमा कितनी निर्धारित की है। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को। तो जिन भाइयों बहनों ने अभी तक एग्ज़ाम क्रैकर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको जो है वो तमाम हिमाचल प्रदेश से संबंधित छोटी बड़ी जानकारियाँ, स्टडी सिलेबस और जो भी हम मॉक टेस्ट लगाते हैं उनकी जो है नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर मिलती रहेगी। तो शुरू करते हैं। तो अगर हम बात करें तो टोटल जो वैकेंसी है वो तेरह सौ चौंतीस है और इसमें जो है जो मेल के लिए है वो नौ सौ छिहत्तर है और फीमेल के लिए दो सौ सतासठ है और कानून कांस्टेबल मेल ड्राइवर है। तो अगर हम बात करें इसके फुल डिस्कस तो इसमें जो है अभी तक अनाउंस नहीं हुआ है कि इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो अभी तक रिलीज़ नहीं हुई है। जब रिलीज़ होगी तो आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले वो जो है बताई जाएगी। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं टोटल वैकेंसी, जैसा मैंने आपको बताया पहले ही कि तेरह सौ चौंतीस है और इसका ऑनलाइन मोड है और जो है रिक्रूटमेंट जो है वो कौन एचपी डिपार्टमेंट जो है पुलिस का वही जो है इसकी भर्ती लेगा और क्वालिफिकेशन जो है वो बारह पास है। और अगर हम लाइसेंस की बात करें तो ड्राइवर के लिए जो है ड्राइविंग लाइसेंस का होना अनिवार्य है। तो अगर हम बात करें कि इसमें फ़ीस कितनी लगेगी तो जनरल की जो है 140, एससी, एसटी, ओबीसी और आईआरडीपी की जो है पैंतीस रुपये लगेगी। और अगर हम बात करें कि जो कांस्टेबल हैं तो उनकी जो है नंबर ऑफ़ पोस्ट जो है वो है नौ सौ छिहत्तर और इसके लिए जो योग्यता रखी गई है वो है बारह पास। और अगर हम बात करें सैलरी की तो पाँच हज़ार नौ सौ दस रुपये से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये प्लस ग्रेड पे उन्नीस सौ रुपये। उसी प्रकार से कांस्टेबल मेल, तो इनकी टोटल वैकेंसी है दो सौ सतासठ और जो योग्यता रखी गई है बारह पास और सेम जो है सैलरी है। कांस्टेबल ड्राइवर, इनकी नंबर ऑफ पोस्ट इक्यानवे और जो योग्यता है वो है बारह पास, लेकिन इनके लिए जो है वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, वो भी हैवी हैवी लाइसेंस होना चाहिए और सैलरी इनकी भी सेम है। तो अगर हम बात करें एज की, तो एज में अगर हम देखें तो अभी एज के ऊपर जो है एक जो है वो कन्फ्यूज़न है कि जो जर्नल की है वो पहले तो अठारह से तेईस होती थी, लेकिन कोरोना काल में जो है ये भर्ती जो है दो हज़ार बीस में होनी थी, लेकिन अब ये जो है लगता है दो हज़ार इक्कीस तक जो है इस भर्ती को जो है पूरा किया जाएगा। तो जब सरकार के जो नोटिफिकेशन निकालेंगे इसके रिगार्डिंग, तो उसमें जो है हम आपको इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन देंगे कि कितनी जो है इसकी एज लिमिट रखी गई है। लेकिन अगर हम पिछली भर्ती की मान मानकर चलें तो इस प्रकार से जो है ये जो आपकी एज जो लिमिट है वो रखी गई है। अगर हम इसकी हाइट की बात करें तो हाइट इसमें जो है वो मांगी जाती है पाँच इंच, जो पाँच फुट छः इंच से लेकर पाँच इंच दो इंच तक जनरल वालों की, एस सी एस टी की ये है पाँच फुट चार इंच से लेकर, और फीमेल की बात करें तो पाँच इंच, और जनरल जो फीमेल है उनकी पाँच इंच से लेकर पाँच इंच, पाँच फुट दो इंच। तो अगर हम बात करें इसी प्रकार से जो है वो सभी कैटेगरीज की आपके सामने बताई गई है कि किस कैटेगरी की कौन सी जो है वो हाइट है। तो इसमें आपको जो है वो पाँच मार्क्स लगाए जाते हैं। अस्सी का आपका टोटल जो है वो पेपर आता है। अगर एचपी जो है पुलिस हेडक्वार्टर से जो है पेपर बना हो तो ये अस्सी नंबर का आता है। अगर H P S S C डालेगा तो ये जो पेपर आएगा वो आपका पचासी मार्क्स का होगा और इसमें जो है एक सौ सत्तर प्रश्न आपको मिलेंगे। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें चेस्ट की, तो जनरल वालों के लिए इकतीस बत्तीस मतलब इकतीस इंच या बत्तीस ये जो है वो जनरल वालों के लिए, एस सी एस टी के लिए उनतीस इंच से लेकर तीस के बीच और ओ बी सी के लिए इकतीस से बत्तीस। और नेक्स्ट आप देख सकते हैं जितनी भी जो है वो चेस्ट दी गई है अलग-अलग कैटेगरी के लिए। उसके बाद अगर हम ग्राउंड की बात करें तो ग्राउंड में रेस जो होती है वो मेल के लिए 1500 मीटर होती है, साढ़े छः मिनट का टाइम मिलता है और फीमेल के लिए 800 मीटर होती है और चार मिनट चौदह सेकंड का टाइम मिलता है और केवल एक ही बार इसमें मौका दिया जाता है। और उसके बाद आता है हाई जंप, तो दो जो है एक पॉइंट पच्चीस मीटर जो है वो ये जंप होता है मेल के लिए हाई जंप, और जो फीमेल है उनके लिए जो है एक मीटर मीटर होता है और इनके लिए भी तीन अटैम्प्ट दिए जाते हैं। और जो ब्रॉड जंप होता है उस वो है चार मीटर और तीन अटैम्प्ट दिए जाते हैं और फीमेल के लिए जो है तीन मीटर है, तीन अटैम्प्ट दिए जाते हैं। तो इनके लिए भी जो है इस किस प्रकार से इनकी तैयारी करें, किस प्रकार से है जो है एक ही अटैम्प्ट में जो है इन जंपों को निकालें, इसके लिए भी हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको वीडियो दो तीन दिनों के अंतर्गत मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आपको जो है जो भी हम अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड करते हैं उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और यदि हम बात करें कि इसकी सिलेक्शन प्रोसेस क्या होती है तो इसमें सबसे पहले फिजिकल होता है, running, high jump, long jump और जो है वो ब्रॉड जंप, ये तीन जो है वो इसका सिलेक्शन प्रोसेस में फिजिकल टेस्ट में आते हैं और रनिंग होती है। तो अगर रिटन एग्ज़ाम की बात करें तो रिटन एग्ज़ाम अभी तक हम मानकर चल सकते हैं कि ये H P P H Q headquarter के द्वारा ही जो है वो डाला जाएगा। लेकिन जो भी एग्ज़ाम अब कंडक्ट किए जा रहे हैं वो सभी एग्ज़ाम जो है वो H P S S C Hamirpur के द्वारा जो है कंडक्ट किए जा रहे हैं। जैसा कि आपने पहला एग्ज़ाम देखा होगा कंडक्टर का, तो कंडक्टर के एग्ज़ाम को भी पहले जो है बोर्ड जो एच आर टी सी का होता था वो कंडक्ट कराते थे, लेकिन जो भर्तियों की गड़बड़ी के कारण जो है वो अब H P S S C Hamirpur को ही जो है सारे एग्ज़ाम सौंपे जा रहे हैं, क्योंकि ये जो है इन ये एग्ज़ाम डालने में विशेषज्ञ जो है इस इनके अंतर्गत बैठे होते हैं H P S S C Hamirpur board के द्वारा, H P S S C Shimla के द्वारा। तो अभी तक तो कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई है, लेकिन आप ऐसा मानकर चलिए। देखिए दोस्तों, चाहे कोई भी बोर्ड एग्ज़ाम डाले, आपको एग्ज़ाम क्रैक करने से मतलब है। तो जो है आपको ये बहुत अच्छा मौका मिला हुआ है और उसके बाद जो है इसमें पर्सनल इंटरव्यू होगा और आपका मेडिकल होगा। तो अब हम बात करते हैं जो है सिलेबस के ऊपर। तो सिलेबस के लिए जो है एक अलग से सेपरेट वीडियो हम अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए जो है आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो दोस्तों अगर हम बात करें अब कि इस भर्ती को लेकर, तो इसमें जो है हम सबसे पहले आपको बताते हैं हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान। तो दोस्तों जो हिमाचल प्रदेश का सामान्य ज्ञान है टोटल ये आपको तीस दिनों में हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए कवर करवाया जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए जो है वो तीस दिनों में पूरा हिमाचल जी के पढ़ लें तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए एग्ज़ाम क्रैकर को, और जो आप बगल में एक बेल आइकन आएगा उस पर आपने प्रेस ज़रूर करना है, जिससे जब भी हम अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो डालेंगे, देखिए जो हम एच पी जी के की वीडियो डाला करेंगे वो सुबह के नौ बजे हम जो है वो डाला करेंगे, जिसे आप जब भी आपको टाइम लगे, अगर आप किसी जॉब में हैं तो आप जो है इसको जब भी आपको टाइम लगे दोपहर को, शाम को, तब आप देख सकते हैं। तो सुबह नौ बजे जो है हम एक वीडियो डाला करेंगे जो है एच पी जी के से संबंधित, जिसमें आपको जो है डिटेल इंफॉर्मेशन हर टॉपिक से संबंधित जो है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी। अभी मैं आपको जो है सिलेबस भी बताऊंगा कि क्या-क्या सिलेबस हमने इस जो है वो क्रैश कोर्स में कवर करना है, और शाम को जो है उसका ही एक टेस्ट पूरे आठ बजे, तो आठ बजे जो है आपका एक जो क्वेश्चन पेपर जो हमने सुबह डिस्कस किया होगा पूरा, जो ज्योग्राफी या हिस्ट्री से संबंधित जो भी हमने लेक्चर आपको करवाया करेंगे सुबह, उसका आपको शाम को एक टेस्ट रखा करेंगे, जिसमें आप एच पी जी के को पक्के कर सकते हैं। अगर हम H P S S C Hamirpur की बात करें तो उसमें मैक्सिमम पंद्रह नंबर का जो है वो एच पी जी के आती है, आप मानकर चल सकते हैं तीस प्रश्न। तो जो तीस में से आपको जो है पच्चीस से लेकर अट्ठाईस प्रश्न तक जो है हम इस क्रैश कोर्स के ज़रिए जो है कवर करवाएंगे। तो ये मेरा विश्वास है और आपकी मेहनत सफलता ज़रूर हासिल करेगी अगर आपने मेहनत अच्छी की होगी। तो बने हमारे इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए। और अगर हम बात करें सिलेबस,
तो इस प्रकार से जो है हमने सिलेबस को डिस्कस किया है। सबसे पहले हम जो है डे वन में करेंगे हिमाचल प्रदेश भौगोलिक परिचय। तो इसमें क्या-क्या हम जो है वो जो 1.3 तक जो है हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो ये आपको कल सुबह जो है वो वीडियो मिलेगी। और अगर हम बात करें डे टू की तो इसमें हम झरने तथा चश्मे तक करेंगे। और डे थ्री की अगर हम बात करें तो मिट्टी तक, और जो है डे फोर की बात करें आपदा, प्राकृतिक आपदा, और उसके बाद जो है डे फाइव में हम जो है भौगोलिक परिचय के प्रश्न उत्तर करेंगे। टोटल जितना भी हमने पढ़ा उतने के टोटल जो है प्रश्न। उसी प्रकार से हिमाचल प्रदेश का इतिहास day six, day seven, day eight, day nine, इस प्रकार से जो है हमने ये बनाया होना शेड्यूल। और उसके बाद अगर हम बात करें कि प्रशासन, तो प्रशासन में डे ग्यारह, डे बारह, इस प्रकार से जो है हम इसमें डिस्कस करेंगे। जब आपको डिटेल वीडियो मिलेगी तो आपको ये पूरा जो सिलेबस है वो समझ आ जाएगा कर। तो उसके बाद नेक्स्ट अर्थव्यवस्था आएगी, तो अर्थव्यवस्था से संबंधित भी हम जो है वो टोटल इसमें डिस्कस करेंगे। उसके बाद विविध, तो विविध इसके बाद जो है वो डे तीस तक जो है वो थर्टी तक हमने ये क्रैश कोर्स बनाया हुआ है। और आपको शाम को जो है डेली एक एक जो है वो क्विज़ की वीडियो मिलेगी, जिसमें मैक्सिमम जो है वो फिफ्टी टू सेवेंटी प्रश्न की जो है एक वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए आठ बजे मिला करेगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।